बच्चे को उंगली पकड़कर चलाने का इंतजार हम सबको होता है। मुझे भी बहुत था, मुझे भी लगता था मेरा बच्चा कब चलना स्टार्ट करेगा, मेरा बच्चा कब बोलना स्टार्ट करेगा, कब वो घुटने चलेगा, कब वो खड़ा होगा। हर माँ बाप को ऐसा फील होता है कि उसका बच्चा ऐसा करे वैसा करे, क्योंकि हम जब और भी बच्चों को देखते हैं तो हमें लगता है कि मेरा बच्चा कब ऐसा करेगा, बहुत ज़्यादा इंतजार रहता है। तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चे को कब तक चलना हम सिखा सकते हैं या बच्चे कब तक चलते हैं, और दूसरा बच्चे को सिखाने के लिए हम क्या-क्या ट्राई कर सकते हैं। चलिए बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
तो पहले हम
बात करेंगे कि बच्चा कब से चलना स्टार्ट करता है। तो बच्चा 10 महीने से लेके 18 मंथ तक चलना स्टार्ट कर देता है। हो सकता है वो 1.5 साल में चले, हो सकता है वो 1 साल में चले, या जल्दी भी चल सकता है, ठीक है। तो इसके बीच कुछ बच्चे जल्दी चलना स्टार्ट कर देते हैं, कुछ बच्चे लेट चलते हैं। ये होता है कि उन पे माँ बाप पे डिपेंड करता है कि वो उसकी कैसे मसाज कर रहे हैं, कैसे उसको खड़ा कर रहे हैं, कैसे उसको सिखा रहे हैं, इस पे भी डिपेंड करता है। थोड़ा खाने पीने पे भी डिपेंड करता है। अगर बच्चे अच्छा अच्छी तरह से खाते हैं, सॉलिड अच्छे से ले रहे हैं, दूध उनका अच्छा है, तब बच्चे जल्दी चलना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि उनमें एनर्जी होती है, वो चल पाते हैं और उन्हें एक नया एक्टिविटी लगता है, इसलिए उनको अच्छा लगता है चलना।
वैसे बच्चे
10 महीने से लेके 18 मंथ तक चलना स्टार्ट कर देते हैं। सारे बच्चे इस एज में ही चलते हैं। और अब हम बात करते हैं कि किस तरह से हम उन्हें सिखा सकते हैं।
सबसे पहले
बच्चे सिर उठाना सीखते हैं, फिर बच्चे क्रॉल करना सीखते हैं, बच्चे खड़े होना सीखते हैं, बैठना सीखते हैं, बच्चे बिना पकड़ के खड़े हो लेते हैं और एक दो कदम धीरे धीरे बढ़ाते हैं। इस तरह से बच्चे धीरे धीरे एक एक कदम चलते जाते हैं। तो पीछे से जब हम उन्हें सपोर्ट कर सपोर्ट देते हैं, जैसे उनका हाथ पकड़ के, तो उन्हें चलने में काफी ज्यादा मदद मिलती है और एक साल तक होते होते बच्चे अच्छी तरह से चलना शुरू कर देते हैं।
अब हम बात
बात करेंगे टिप्स की कि क्या मैं ऐसे टिप्स देने वाली हूँ जिससे आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी बच्चे को चलना सिखाने के लिए।
जब बच्चा
चलना सीखता है उससे पहले वो पकड़ के खड़ा होना सीख लेता है, या फिर जैसे बैठा है और उससे खड़ा होना सीख लेता है बिना सहारे के। उससे पहले वो ये एक्टिविटी, दो एक्टिविटी जरूर करेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप बच्चे की पैरों की मसाज अच्छे से करें, 2 बार करें, ताकि बच्चे के जो पैर हैं वो स्ट्रांग रहें, बच्चा जो जमीन में जो पैरों की पकड़ है वो अच्छे से बना सके और उसे चलने में काफी ज्यादा हेल्प मिले।
सेकंड जो
टिप है वो मैंने अपने बच्चे के साथ किया था, तो मैं वो बता रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो आप मानना, और अगर आपको ना अच्छा लगे तो आप बिल्कुल मत मानना, या फिर मानने से पहले आप एक बार डॉक्टर से इस बारे में बात जरूर कर लेना, ठीक है। तो मैंने अपने बच्चे को क्या किया था, जब वो 4 महीने का था, 3 महीने का, 3 का नहीं, 4 और 5 महीने का रहा होगा, तो 4 महीने से मैं उसे थोड़ा-थोड़ा अपने घुटने पे या अपने गोद में खड़ा करना शुरू कर दिया था। तो क्या था कि जो स्टार्टिंग में बच्चे होते हैं वो पैरों को कुछ इस तरह से मोड़े मोड़े रहते हैं हमेशा, तो धीरे-धीरे उसको जब पैर खुलने लगे खुलने लगे तो वो खड़ा होने लगा, उसको पता चलने लगा कि ऐसे खड़ा हुआ जाता है। तो जब हम स्टार्टिंग से ही बच्चे को थोड़ा खड़ा करना सिखाते हैं, जैसे 4 महीने या 5 महीने के बच्चे को, तो बच्चा जब खड़ा होना गोद में सीखता है तो उसे आइडिया लग जाता है कि इस तरह से हम चल सकते हैं। तो कभी कभी वो गोद में ही कदम बढ़ाने लगता था या बेड पे कदम बढ़ाने लगता था, छोटा था उस टाइम पे, लेकिन धीरे धीरे होते होते वो दसवें महीने में चलना स्टार्ट किया था। तो ये आप टिप आजमा सकते हैं अपने बच्चे के साथ।
थर्ड जो टिप
है वो है कि मान लीजिए आपका बच्चा आठ महीने का हो गया है, लेकिन उसने अभी खड़ा होना स्टार्ट नहीं किया है, क्योंकि आठ महीने के बच्चे बहुत छोटे होते हैं, वो इतनी जल्दी नहीं चल पाते हैं। वो दस महीने तक आते आते थोड़ा थोड़ा चलना शुरू करते हैं। नाइन मंथ में वो हल्का फुल्का एक दो कदम बढ़ाते हैं खुद से और फिर गिर जाते हैं, फिर उठते हैं, वो फिर एक दो कदम बढ़ाते हैं और फिर गिर जाते हैं। तो ऐसे ही मैं कुछ वीडियोस भी अपने बच्चे के लगा दूंगी ताकि आपको भी क्लियर हो जाए। तो क्या होता है कि जब हम उन्हें कुछ प्रेरित कर सकते हैं, जैसे हम उन्हें क्या कर सकते हैं, जैसे बच्चा ने बच्चे ने आपके ने खड़ा होना स्टार्ट कर दिया है, तो आप थोड़ा सा उसके आगे जाके उसके उसका जो फेवरेट टॉय है उसको पकड़ सकती है। तो उसको पकड़ने के लिए बच्चा चलना स्टार्ट करेगा, एक दो कदम चलेगा, फिर रुक जाएगा, फिर वो उठने की कोशिश करेगा। इस तरह से भी आप बच्चे को सिखा सकते हैं। या फिर बच्चे का जो खाना है, दूध है, इस तरह से भी बच्चे को सिखा सकते हैं उसको लेके। तो ऐसे बच्चे धीरे धीरे चलना स्टार्ट कर देते हैं। सेकंड जो टिप है वो है कि जब बच्चे को आप चलना शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं सिखाना, तो आप बच्चे को गोद में थोड़ा सा कम लेना कम लीजिए, क्योंकि जब बच्चे गोद में ही रहते हैं तो वो थोड़ा सा लेट चलते हैं। और जब बच्चे को हम पैदल जब चलना सिखाते हैं तो गोद की आदत उनको छुड़ानी होती है। भले ही वो चलना शुरू कर दे, फिर भी वो गोदी गोदी करते रहते हैं, क्योंकि उन्हें गोदी में मजा आता है और जब वो चलते हैं तो उनको थकान महसूस होती है। तो इसलिए उनकी गोदी की जो आदत है उसको थोड़ा सा कम कीजिए। पहले आप घर में चलाइए, फिर गार्डन, पार्क, इनमें चलाना स्टार्ट कीजिए तो उसको अच्छा लगने लगेगा।
थर्ड जो टिप
टिप है बच्चे को चलाने के लिए, बच्चा जब जैसे खड़ा होना स्टार्ट कर देता है या वो बिना सहारे के भी खड़ा हो लेता है तो भी बहुत अच्छी बात है। जब आठ दस महीने का बच्चा हो जाए या मान लीजिए एक साल का भी आपका बच्चा है और खुद से वो खड़ा हो लेता है, लेकिन कदम नहीं बढ़ाता, उसको वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, उसको लग रहा है कि जैसे ही कदम बढ़ाएंगे वो गिर जाएगा, उसको ये फील होता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप पीछे खड़े हैं और आगे आपने बच्चे को लिया, बच्चे के दोनों हाथों को पकड़ा और फिर धीरे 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 एक एक कदम बढ़ाना स्टार्ट किया। इससे क्या है, बच्चे को एक सपोर्ट भी मिलेगा और बच्चा आसानी से चलना भी शुरू कर देगा।
अगला जो तरीका
क्या है बच्चे को सिखाने का, तो मैंने अपने बच्चे को वॉकर दिया था, लगभग सात महीने का बच्चा मेरा हो गया था उस टाइम पे। वो भी वॉकर भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है चलने के लिए, क्योंकि जब वॉकर में बच्चे को हम बिठाते हैं तो बच्चा उसमें खड़ा रहता है और वो व्हील्स के सहारे चलना स्टार्ट कर देता है, तो उसको लगता है कि मैं चल रहा हूँ, जबकि वो वॉकर उसको टहला रहा होता है। मैंने अपने बच्चे के साथ ऐसा किया था, लेकिन मुझे लगता है कि वॉकर सेफ नहीं है बच्चे के लिए। वॉकर से बच्चे ज़्यादा गिर जाते हैं और उनको चोट लग जाती है। एक बार मेरे बच्चे के साथ भी ऐसा हुआ था, उसको भी काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई थी, दांतों में आगे उसको ब्लड आने लगा था। तो ऐसा थोड़ा सा रिस्क रहता है बच्चों के साथ। तो आप वॉकर अगर आप देना चाहें, अगर आप जैसे उस पर ध्यान रखना चाहें, अपने सामने ही उसको चलाएं और किसी भी तरह से उसको कहीं पे भी ना अगर दें तो आप वॉकर बच्चे को दे सकते हैं। इससे भी बच्चे काफी जल्दी चलना। अगर वॉकर का आप डॉक्टर से पूछेंगे तो डॉक्टर आपको मना कर देंगे, क्योंकि वॉकर की वजह से कई सारे बच्चों को चोट लगती है, इसलिए डॉक्टर मना कर देते हैं।
अगला जो
तरीका है बच्चे को सिखाने का वो है कि जब आप बच्चे को चलना सिखाएं या खड़े होना सिखाएं तो बेड पे उसको रखना थोड़ा सा कम करें, उसके लिए एक खाली स्पेस रखें, वहां पे उसके टॉयज रखें, ताकि बच्चे का जो फेवरेट टॉय है वो उसको उठा के, मतलब वो खड़ा होके उठाने की कोशिश करे, या फिर उसका जो फेवरेट चीज है वो उसको उठा के लाए। ऐसे अगर बच्चा खेलेगा, खुद से खेलेगा तो बच्चा जल्दी खड़ा होना सीखता है और जल्दी चलना सीखता है। तो फ्लोर पे बच्चे को रखें, कोई मैट वगैरह बिछा लीजिए, तो बेड पे थोड़ा सा कम रखिए, फ्लोर पे आप ज्यादा रखिए। या फिर आप गार्डन ले जा सकते हैं, गार्डन में भी बच्चे काफी ज्यादा दौड़ लगाते हैं, क्योंकि गार्डन में बच्चे घुटने तो चलते नहीं है, उनको उलझन होती है क्योंकि ग्रास वगैरह होती है, उनको बुरा लगता है। तो या तो वो एक जगह पे खड़े हो जाते हैं और या तो वो एक एक कदम चलना स्टार्ट करते हैं। तो आप जैसे आपने बॉल पकड़ ली और आप उसको कहें, मतलब बुलाएं उसको, तो वो बॉल पकड़ने के लिए आएगा, या फिर आप उसको किस, कुछ इस तरह से कहें आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो बच्चे इस तरह से भी आते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि मम्मा मुझे छोड़ के ना चली जाए। तो ये भी अपना सकते हैं।
अगला जो
टिप है वो है कि जब बच्चे को आप चलना सिखाएं तो उसको कोई शूज सैंडल वगैरह आपको नहीं पहनाना है, क्योंकि जो बच्चे के पैर जो है वो बहुत छोटे हैं, उसमें ग्रिप नहीं बच्चे जमीन पे इस तरह से बना पाते हैं। और बच्चे जब बच्चे चलते हैं तो जो उनकी उंगलियां होती हैं उनको कुछ इस तरह से सिकोड़ लेते हैं, उसके बाद चलते हैं, क्योंकि बिल्कुल फ्लैट उनके पैर होते हैं और वो अच्छे से चल नहीं पाते हैं, तो उन्हें डर लगता है चलने में। इसलिए बच्चों को शूज ना पहनाएं इस टाइम पे। जब बच्चे आपके थोड़ा थोड़ा चलना स्टार्ट कर दें या घर में थोड़ा थोड़ा चलना स्टार्ट कर दें, तब आप बाहर बच्चे को शूज पहना सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है।
चलना
सीखने के बाद बच्चा अपने कदमों को स्थिर करना सीख जाता है और इसके साथ साथ बच्चा कई तरह की चीजें सीख, जैसे बिना किसी सहारे के बच्चा खड़ा होना सीख जाता है और गिर गिर के सीखता है, धीरे धीरे सीखता है बच्चा, गिरेगा फिर उठेगा, गिरेगा फिर उठेगा। तो सबसे पहले वो घुटने चलने चलना सीखेगा, उसके बाद वो थोड़ा खुद से खड़ा होना सीखेगा, जैसे पकड़ पकड़ के खड़ा होना सीखेगा। फिर वो अपने आप जैसे बैठा है फिर खड़ा हो गया, लेकिन चलेगा नहीं, क्योंकि उसके मन में एक डर भरा होता है कि जैसे ही मैं चलूंगा मैं गिर जाऊंगा, इसलिए वो घुटने चलता है और वो खुद से चलने की कोशिश उतना नहीं करता है। तो पहले आप जैसे सपोर्ट देके उसको हेल्प करके उसको चलाएंगे तो उसका वो डर अंदर से खत्म हो जाएगा, तो वो कोशिश करने लगेगा एक, और जैसे ही वो एक दो कदम बढ़ाएगा उसको अच्छा लगेगा कि वो उसको खुद को भी लगेगा कि वो चल पाता है, तो वो फिर से एक दो कदम बढ़ाएगा। और स्टार्टिंग में बच्चे एक दो कदम बढ़ाते हैं, फिर चार से पांच कदम चलते हैं, फिर धीरे धीरे कदम उनके बढ़ते जाते हैं और साल होते होते वो अच्छी तरह से चलना स्टार्ट कर देते हैं।
जब बच्चे चलना
चलना स्टार्ट कर देते हैं तो इस तरह से मटक मटक के चलते हैं, बड़े ही क्यूट लगते हैं बच्चे। और मेरे बच्चा उस टाइम पे लॉकडाउन लॉकडाउन हो गया था, तो मेरे हस्बैंड भी घर पे थे, तो बच्चा मेरा बहुत अच्छे से सीख गया था, काफ़ी सारी चीज़ें सीख गया था। अब तो दस महीने में मेरा बच्चा चलना स्टार्ट कर दिया था।
तो कुछ ऐसे ही टिप्स आपको भी अप्लाई करने हैं, जैसे मसाज आपको अच्छे से करनी है, उसको थोड़ा सा गोद में खड़ा करना है, खड़ा करना है, बेड पे खड़ा करना है, नॉर्मली खड़ा करना है, पूरा वजन ऐसा नहीं करना है कि वो पूरा वजन साधे, ऐसा नहीं करना है, आपको थोड़ा सा हेल्प करनी है। उसको लगेगा जैसे वो खड़ा है लेकिन पूरी हेल्प आप कर रहे हैं। इस तरह से धीरे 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 जब आप सिखाएंगे तो बच्चा अपने आप धीरे धीरे चलना स्टार्ट कर देगा।
कर देगा।
बच्चे को खुद से चलने की कोशिश करने दें, आप उसकी हेल्प कभी कभार ही करें, हमेशा उसकी हेल्प ना करें, क्योंकि अगर आप हमेशा उसके लिए हेल्प के लिए तैयार रहेंगे तो बच्चा चलने की कोशिश नहीं करेगा, वो उम्मीद करेगा कि आप उसकी हेल्प करें या आप उसको गोद में ले लें। तो इस तरह से बच्चे करते हैं। तो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, अगर ना पसंद आए तो आप कमेंट में जरूर बताइए ताकि मैं और अच्छे अच्छे टिप्स आपके लिए लेकर आऊँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, सब्सक्राइब कीजिए पेरेंटिंग वीडियोस के लिए।